तक नल में पहुचे गंगा के सी पानी को पियार ताकि लोगों को किसी तरह का कोई संशय ना रहे जानकारी के मुताबिक हर घर गंगाजल योजना के तहर राजगीर के उनस वोटो के करीब आठ हजार एक्तिस घरों में पेजल के लिए गंगाजल की आप पुर्ति की जाएगी अपने ड्रीम प्रोजेक्ट के साकार करने से पहले उखे मंतरी नितीश कुमार ने गंगा की पूजा अरचना कर योजना का लोकारपन किया इस मौके पर नितीश कुमार ने कहा कि सियोचना से ना सिर्फ पानी की समस्य दूर होगी बल्कि बूचल अस्तर भी पढ़ेगा इससे पूरे शेतरु में पानी संकर से निज़ात मिलेगी इसके अलावा खोटन और स्टेडियन से अंगसन स्थानों में भी पानी की आपोड़ी के जा रही है में है अएज दें अवाको तो निज़ेंगी घर में कितना मिलेगा मैंने नहाना हो पीना हो तर्फी यह क्या काते हैं का रधाना बनाना उड़ा करना और आख पुरा का तुरा साप सकाई करना हो इसे वे काम के लिए कोई उसरे पानी कि तर इतना पानी के श्रुगब आप कि अब ही आज यहां आपका वही दोनों जगा करेंगे और यहां कुछ जगा खुनने भी आप जाएंगे पचाफ का में रख करेंगे बिल्कुल लंबा विजदा ने बढ़ा विजदा 250 से क्यावन का आपने सोच रखा है जब तो पना रहे तो मैंट्रीन के लोगों को एक चीज़ का ट्रेनिंग करेंगे तो आपके रही है और सब जिसके शुरक्षा की करेंगे जो बना रहे हैं वहीं कर देंगे सब तूर आउट्वान रोग किये दिसके आए उबेगे अगे आप करिएगा कुछ काम करने वान लोगों से भी बात कर रहे थे वो रहे थी कि गाइडलाइन समेशा मिलती रही है और बड़ी चली कुछ बात आए भी आई कि लोग को बता दिया थे कहां कहां से ने बता दिया थे कि आपको बोड़ी से पाथी दसे पाथी देगा कि लोगों समझ भी आगी अगी है यही सच्छी सब्सक्राइब आपने ते अलावे वास्ता ये लोग ऐसे आप तो तीन जगा के लिए हो ही गया वहाँ पर भी हम कहा रहे थे लुग ऐसे ही पहले कहा रहे थे कि यहीं बाला पनिया सीभे वहां गेना नवादा जिले में इसलिए आप वहां भी इसी तरह से बनवा दीजिए ताकि हर तरह से नवादा भी कोई दिक्रत देगा दरसल गंगा जुलापुर्ती योजना चरंबत तरीके से बिहार के नालंदा गया और नवादा जिले में ताढ़िस साथ लाख लोगों की प्यास बुझाने का काम करेगी ये परियोजना देश में पहला प्रोजेक्ट है जो बिहार में शुरू की गई है आपको बता देएं देश कुमार आज गया और बौध गया में भी इस परियोजना का लुकारपन करेंगे वही योजना के दूसरे चरंण में जून दो हसार तेईस तक नवादा जिले में भी हर घर गंगा जल पहुँचाने का लक्ष है इस योजना के तहट गंगा नदी के बाढ़ के पानी को दक्षन बिहार के जल संगत वाले शहरों में ले जाकर समस्या को दूर किया जाएगा बहराल जल संगत को देखते हुए गंगा जल आपुर्ती योजना रामबान साबित होगी गंगा जल से लोगों को जल किया बुर्ती की जाएगी तो जल की समस्या भी दूर हो जाएगी भुगर्प का भी जलस्तर बरकरार रहेगा जलवायू परिवर्तन के कारण नवादा नालंदा गया जिले में लगातार जलस्तर में गिरावटा रही है सुखाड और बाद की तुरास्ती का दंश भी जिलना पड़ता है लेकिन अब लोगों को इस से निजात मिलेगा और लोगों को बराबर से साफ़ पानी मिल पाएगा